आप क्योंकि जा रहे हैं वहाँ पे,
bihar पे फोकस क्यों कर रहे हैं? दूसरे स्टेट्स में?
कहाँ जा रहे हैं बताओ ना आप। ये जो कर,
मगर 19,000 लोगों में से 17,800 लोग तो दूसरे स्टेट से भी आए हैं।
मैं वही बोल रहा हूँ, नहीं ना, मैं वही बोल रहा हूँ कि वो आंकड़ा निकाल रहे हैं, वो वो कितना होता है वो निकाल रहे हैं वो। उसमें से उन्होंने फिर मैंने उनको पूछा कि इस स्टेट से, इन इन दो तीन स्टेट से कितने आए होंगे, कितने आए हैं जिन्होंने क्राइम किया हुआ है। उन्होंने कहा कि इन उन्नीस हज़ार में से पचास परसेंट, साठ परसेंट वही लोग हैं। मुझे लगता है कि आप एक बार पुलिस से क्यों नहीं पूछते कि एग्जैक्टली ये क्या हो रहा है।
नहीं, मैं आपसे मैं आपसे ये पूछना चाहता
सुनो मेरी बात, नहीं नहीं सुनो, इन सौ बार जब गए तब क्यों नहीं लेटर भेजा, अभी क्यों लेटर भेजा? मुंबई पुलिस ने ऐसा कौन सा गुनाह किया है जो सौ बार वो आज तक गए हैं आठ महीने में, और अभी आप जाने के बाद आप उनको लेटर भेज रहे हो कि आपने इलीगल किया काम?
मैं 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 आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप मुझे कहें Raj Thackeray जी, क्या उन्होंने कानून तोड़ा चिट्ठी भेज के?
किन्होंने?
जो जो bihar के जो पुलिस के सीनियर कर्मचारी हैं जिन्होंने लिखा कि आप हमें बिना बताए अगर आए तो फिर हमें एक्शन लेना पड़ेगा।
बात बराबर है, बात यह है, नहीं नहीं, बात यह है कि नहीं, सुनो मेरी बात, बात यह है कि Raj Thackeray को जब डोज देते हो ना आप, बताते हो ना जब दिल्ली से, इस देश का कानून एक है, इस ये देश पूरा एक है, इस देश का आदमी कहीं भी जा सकता है, कहीं भी रह सकता है, अगर कहीं भी जाके रह सकता है आदमी, कहीं भी जा सकता है, किसी भी स्टेट का आदमी, पुलिस नहीं जा सकती क्या?
मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या उन्होंने कानून तोड़ा? मगर इन्फॉर्म करना पड़ता है local पुलिस।
तो एक मिनट, तो बाहर से जितने लोग Maharashtra में आ रहे हैं इन्फॉर्म कर रहे हैं क्या?
बिल्कुल।
मैं आपको बताता हूं इंटरस्टेट माइग्रेशन एक्ट, एक्ट क्या है।
नहीं नहीं, what Raj Thackeray ji, जो अगर कल bihar के पुलिस कर्मचारी के ने कहा कि Maharashtra के किसी व्यक्ति ने या Maharashtra में रहते रहने वाले किसी व्यक्ति ने कोई हमारे स्टेट में कोई अपराध किया, तो ये तो आप भी मांग करेंगे कि ज़रूर आइए Maharashtra में और आपकी कानूनी प्रक्रिया आप कीजिए, मगर आप ज़रा हमारे local पुलिस कर्मचारी को इन्फॉर्म कीजिए।
मैं वही बोल रहा हूं, ये
तो मैं मेरा सवाल यह है कि आप इतने, Raj Thackeray जी, मेरा सवाल आप एक मिनट, आप इतने इस बात पे उत्तेजित क्यों हो गए?
मैं इसलिए बोल रहा हूं, मैं वही बोल रहा हूं, जहां से ज्यादा से ज्यादा क्रिमिनल्स यहां पे आ रहे हैं, जो उनको भी मालूम है, सबको मालूम है, मुंबई पुलिस को भी मालूम है, वो कायदे और कानून की बात कर रहे हैं।
Why did you get so worked up on this? कायदे और कानून तो है।
है तो स, तो मैं वही बोल रहा हूं, तो इंटरस्टेट माइग्रेशन एक्ट उसको भी आप अप्लाई करो।
नहीं, मैं इस वक्त इस वक्त लॉ लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहा हूं।
नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं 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 वही बोल रहा हूं, अगर कानून अगर सबके लिए अगर समान है, अगर देश का कानून अगर हर स्टेट के लिए ठीक है, समान है, तो आप सिर्फ एक ही कानून देखेंगे, दूसरा कानून नहीं देखेंगे।
Raj Thackeray जी, सवाल मेरा थोड़ा सा ब्रॉड बेस्ड है।
हम्म, बोलो ना।
मेरा सवाल यह है कि अगर किसी अगर किसी ने Maharashtra पुलिस के इन्वेस्टिगेशन में किसी तरह की बाधा दी तो उसके लिए मुंबई में रहने वाला एक हार्ड वर्किंग bihar का आदमी, उसे क्यों ये लगे कि मैं टारगेट बनूंगा?
मैं
क्योंकि कोई दो स्टेट्स के एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में कोई तालमेल नहीं बनती है, उसके लिए मुंबई में रहने वाले किसी bihar या उत्तर प्रदेश या किसी और किसी और राज्य के व्यक्ति को इनसिक्योरिटी क्यों हो?
मैं मैं वही ब,
Raj Thackeray ऐसा कमेंट क्यों करे कि उन्हें लगे कि हमको भी टारगेट किया जाएगा?
मैं वही बता रहा हूँ Arnab, मेरी पूरी बात समझ लो कि एक बार आप पुलिस को कानून सिखा रहे हो, फिर इंटर स्टेट माइग्रेशन एक्ट जो है मेरे सामने है, बराबर है, उसमें जो कहा है वो भी तो कानून है।
जी,
फिर आप यहाँ से ट्रेन भर भर के जब बाहर से Maharashtra में लोग आते हैं तो वो जो कानून बनाया गया है आपको इन्फॉर्म करना पड़ता है कि हम लोग आए हैं इस काम के लिए, फिर वो अप्लाई क्यों नहीं हो रहा है? सो मैंने वही कहा कि वो अप्लाई करे क्या?
वो तो अप्लाई फिर Maharashtra के लोगों पर भी होगा।
मैं वही बोल रहा हूं, वही वो अप्लाई करे क्या?
नहीं, आप वो थ्रेट दे रहे हैं।
नहीं, ये बात थ्रेट की नहीं है, बात यह है कि आप वहां पे जाके Maharashtra की पुलिस जाके या कहीं और स्टेट की, बेंगलोर की, सुनो मेरी बात, मुंबई अभी पूना में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, उसका जो आरो-, आरोपी पकड़ा गया bihar से है, जो ब-, जर्मन बेकरी का जो ब्लास्ट हुआ था, जो ब-, जेल में ही मर गया आदमी, बैंगलोर की पुलिस जाके ब-, ब-, पकड़ रही है, अ, अ, उत्तर प्रदेश में जा रही है, bihar में। मुझे सिर्फ इतना ही कहना है, आप मेरे को जो सवाल पूछ रहे हैं ना, एक बार उनके स्टेट को जाके सवाल पूछो ना,
आप bihar और उत्तर प्रदेश को क्यों टारगेट कर रहे
क्योंकि वहां से क्राइम बढ़ते जा रहा है और वहां क-, वहां के जो ये जो दो स्टेट्स है वो, वो ये सारी चीजें कंट्रोल नहीं कर पा रहे।
हैं? मगर।
क्योंकि आप देखिए, पाकिस्तान से नेपाल के थ्रू यहाँ पे आने वाले जो लोग हैं वो है उत्तर प्रदेश में, बांग्लादेश से आने वाले लोग जो हैं वो आपके यहाँ पे ब-, bihar में है, अ, आसाम में जा रहे हैं। उस दिन जो, अ, सारी चीज़ें जो भड़की वो आसाम से ही हुई।